अगर आप भी रहना चाते हैं चुस्त, दरुस्त और तंदरुस्त और अपने परिवार के और अपने बच्चों के साथ बिताना चाते हैं खुश हाल जीवर तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें वो सब्सक्राइब करने के बाद साथ दिये गए बैल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आपको हमारे इस चैनल की वीडियो की अपडेट्स फ्री में मिलती रहें हेलो फ्रेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ के दुनिया में आपका स्वागत है फ्रेंट्स आज में आपके लिए बच्चों में बहुत ही कॉमन लेकिन बहुत ही मुश्किल से ठीक होने वाली बिमारी यानि की मीजल्स जिसको चिकन पॉक्स मीच कहते हैं उसके बारे में आपको पूरी जानकारे दूँगी कि कैसे आप इसके सिम्टम्स को परचान सकते हैं कैसे आप देख सकते हैं कि आपके बच्चे को कहीं यह बिमारी तो नहीं हो रही कैसे आप उसको इससे बचा सकते हैं किन किन चीजों से आप उसका ध्यान रख सकते हैं साथ ही उसको अगर यह बिमारी हो गई है इससे वह प प्रती बहुत ज़्यादा नाजुक होते हैं क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम होता है अभी वह डैवलप हो रहा होता है इसलिए वह जो contagious diseases होते हैं यानि कि जो जो चुवा चूथ के बिमारियां होती है जो आसानी से फैल जाती है उन बिमारियों के भीट में आने का उनका बहुत ज़्यादा रिस्क होता है इसी तरह सी यह दो बिमारियां है chicken box और वीजर्स यह दोनव बिमारियां भी आपको किसी के जो बिमार व्यक्ति है जो पीडित व्यक्ति है उसके contact में आने से होती है और इसे contagious disease कहा जाता है इसका सबसे असान तरीका है अपने बच्चे को इसे बचाने के कि सही समय पर, सही टाइम पर अपने बच्चे को इसकी vaccination लगवाना किस टाइम पर, किस age group में आपको इस vaccination को लगवाना है यह भी आप मैं आपको अपने बच्चे का इलाज करा सकती है French measles को red measles या फिर rubella नाम से भी जाना जाता है और यह बहुत ही जादा contagious यानि कि छुआ छुट से फैलने वाले बिमारी है और इससे आपके बच्चे की या फिर किसी बड़े की भी पर पूरी बड़ी पर rashes हो जाएंगे जिसके साथ ही उसको कही तरह के symptoms भी नजर आएंगे जैसे कि कफ है और तेज बुखार है यानि और या फिर नोस का बहना या फिर नाक का चलना भी इसका एक बहुत बड़ा symptom मना जाता है अब आप जानिए कि मीजर्स फैलता कैसे है क्योंकि जो मीजर्स का वाइरस होता है वह highly contagious होता है तो यह बहुत असानी से फैल जाता है जो patient है जो पीडिक इसके व्यक्ति है उससे उसके आसपस अगर कोई इंचान जाएगा तो वह उसको बिमारी का शिकार होने का बहुत जादा खत्रा हो चकता है खास करकी बच्चों में च्योंकि जो मीजर्स का वाइरस है उसमें पस यानि की म्यूकस से वह फैलता है और अगर आपका जो patient है जिसको यह बिमारी है वह चींकेगा या फिर उसको कफ करनेगा इसी कफ की मदद से उसकी चींकने की help से जो वाइरस है वह हवा में फैल जाएगा और लगबग दो घंटे परत एक बार इस वाइरस के व्यक्ति के मूझ से या कफ से बाहर निकलने के लगबग दो घंटे तक यह वाइरस हवा में रहता है और जो भी इस समय में उसके contact में आता है उस हवा के contact में आता है तो यह virus उसको भी जरूर ही affect करता है तो यह disease उसको भी लग जाता है और यह चीज यह virus है अगर आप उस व्यक्ति के साथ इसको वीजल्स चेकन बॉक्स के बिमारी हो गई है उसके साथ आप खाना शेयर करेंगे या फिर प highly contagious disease है इसलिए अगर बच्चा जो विक्टीन है जो पेशेंट है उसके कॉंटेक्ट में आएगा जिसको यह विमारी अल्रेडी हो रखी है तो बच्चा भी इससे जरूर एफेक्ट करेगा क्योंकि बच्चों की मैनिटी इतनी स्ट्रॉंग नहीं होती वह जल्दी ही विमार प जिनके जरिये आप चांच सकते हैं पहचांच सकते हैं कि कहीं आपके बच्चे को भी या आपको भी इस बिमारी के वारस ने गेर तो नहीं लिया है तो सबसे पहले है कि इसमें आपकी बॉड़ी पर या बच्चे की बॉड़ी पर रैशीज यानि कि सारे जो चत्के होते है लाल चत्के आपकी पूरी बॉड़ी पे पहुंच जाएंगे, आपको दिखने लगेंगे, ये इस बिमारी का सबसे obvious symptom, लेकिन इन चत्कों के दिखने से पहले, 4-5 दिन लगभग दिखने से पहले कुछ और symptoms भी हैं, जिनके जरीए आप पेचांच सकते हैं, कि आपके मीजिल्स की दिक्कत हो गई है, इसमें सबसे और जो prominent इसका जो symptom है, वे है हाई fever, 104 दिन तक अगर fever पहुंच जाता है, तो आपको alert होने की बहुत ज़्यादा जरूरत है, इसके साथ ही अगर कफ की शिकायत है, या फिर नाक से नाक पह रहा है, लगाता नाक चल रहा है, तो यह भी उसका symptoms हो सकता है, इसके अलावा जो आपके बच्चे के गला है, उसमें भी थोड़ी सी spelling आपको दिखाई देगी, बच्चे का जो मुह है वे हमेशा खटा रहेगा, उसको जो खाना निगलने में बहुत ज़्यादा परिशानी होगी, इसके साथ ही उसकी जो आख ही है, उनमें भी redness आजाएगी, वो साथ ही साथ जो उसका मुह है और उसका जो गला है, अगर आप उसमें ध्यान से सेखेंगे, तो आपको ग्रेश और वाइट कलर के स्पॉर्स नजर आएगे, पर यह सब symptoms अगर आपके बच्चे में आपको नजर आ रहे हैं, आपका से खा नहीं रहा है, तो आप तुरंच चिकिट्चक के पास जाकर इसका टेस्ट जरूर करवाईए, अपनी चिकिट्चक से जरूर एक बार सला लीजिए, ताकि आपके बच्चे को अगे इस बिमारी से जादा दिकर ना हो, जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे, तो वह कि रेट स्पॉट्स और रेच्जिस को ध्यान से देखने के साथ साथ, उसका सलाइवर टेस्ट यानि कि जो हमारे मुझ की लार होती है, उसका टेस्ट या फिर बलड टेस्ट करके यह कंफर्म कर सकेंगे, कि बच्चे को मीजल्स है, और यह जो वाइरस है, वह किस तरह का व प्रियाज हो सकती है, वैसे तो मोस्टली जो बच्चे होते हैं, वह धीरे-धीरे डॉक्टर की देखरेक में इस बीमारी से उबर आते हैं, लेकिन कई बार यह बीमारी अगर बढ़ जाए, तो आगे चल कर यह निमोनिया का या फिर डाइडिया का भी रूप ले सकती है, सा मिस्केरेज होने की भी संभावना काफी हद तक हो सकती है, तो यह तो यह कुछ शिम्टम्स और बीमारी के बारे में पूरी जान करें, मैं आपको यह बताओंगी कि आप कि इसका ट्रीटमेंट कैसे करें, अगर आपको या आपके बच्चे को इस तरह की किसी तरह की अगर में भी कभी दिक्कत हो जाए, तो आप इसका इलाज कैसे करें, देखे फ्रेंट्स वैसे तो इसके लिए कोई भी मेडिकेशन अवलेबल नहीं है, यह है अपने आप ठीक होने वाली ही बिमारी है, लेकिन अगर इसके शिम्टम्स आपको नजर आ रहे हैं, तो आप कुछ र दॉक्टर जो दवाई कहीं, वही दवाई आप उसको दीजे, जिससे की उसका फीवर कम हो सके और उसको उसके शरीद में जो दर्द हो रही है, जो थकान मैसूस हो रही है, उसमें उसको अराम मिल सके, इसके इलावा इस चीज का पर पूरा ध्यान रखें कि आपका बच्च जब आपके बच्चे को चिकिन पॉक्स या फिर इस तरह की कोई दिक्कत हो रही है, तो आप उसको कम से कम 6-7 दिन तक स्कूल तो बिल्कुल भी ना भेजें, क्योंकि इससे उसको तो तकलीफ होगी, साथी साथ यह बिमारी दूसरे बच्चों में भी खैलने का बहुत ज़ इसके लिए अच्छा होगा, वह उतनी ही जल्दी रिकवर कर पाएगा, इसके साथी फ्रेंट्स एक वाद और जरूर नोट कीचेगा, कि अगर इस बच्चे को ऐसे बिमारी हो गई है, यह वाइरल इन्फलेस हो गई है, तो आप उसको ऐसे पर दबाई तो बिल्कुल भी न जरूर होगी, लेकिन अपने बच्चे को इसको खुझलाने ना दें, क्योंकि इससे उसके शरीर पर स्क्रैचिस बढ़ सकते हैं, जिससे कि आगे वैसे भी उसकी जो दर्द है, उसको जो बदन में दर्द हो रहा है, इसमें वह बढ़ जाएगी और यह स्पॉट्स भी उसक वैक्सिनेशन इचाद की ही है, जिसका नाम है MMR वैक्सिनेशन, यह बहुत ही इफेक्टिव और प्रिवेंट मैजर है अपने बच्चे को चिकन पॉक्स से और मीजल से बचाने के लिए, अब आप सोचेंगे कि क्या इस वैक्सिनेशन को लगाने के बाद आपके बच्चे क कभी भी यह बिमारी नहीं होगी, फ्रेंट्स यह बहुत अधा इफेक्टिव है, 95% तक आप अपने बच्चे को इस वैरस के अगेंज इस वैक्सिनेशन के बाद बचा सकते हैं, अब आप चोचेंगे कि यह वैक्सिनेशन आप कभी भी कभ अपने बच्चे को लगवा है, इस वैक्सिनेशन अब कभी भी अपने बच्चे को नहीं लगवा सकते हैं, इसकी जो डोस है, जो फर्स डोस जिसको कहा जाता है, वह है आपका बच्चा जब एक साल का हो, उसके एक साल से सवा साल के बच्चे को ही यह वैक्सिनेशन चलेगी, यानि कि 12 मंद से लेकर 15 मंद के बच्चे के लिए ही यह वैक्सिनेशन है, और इसकी जो एक डूसरी डोस होती है, वह है चार साल से लेकर 6 साल तक के बच्चे को दी जा सकती है, गर आपका बेबी अभी छोटा है, तो आप प्लीज इस एज में आने पर उसको इस वैक्सिनेशन की डोसे ज़रूर बच्चा जा सके, अगर आपको भी कभी अपने बच्चे में इस तरह के सिम्टम नजराएं, तो प्लीज तुरंती जाकर डॉक्टर से सला लें और उससे यह डाइग्नोसिस करवाएं, कि क्या आपके बच्चे को यही बिमारी है, अगर ऐसा है तो प्लीज जल्दी से कमेंड बॉक्स में जाकर हमसे यह जानकरी ले सकते हैं, साथ ही फ्रेंट्स इस पात का भी ध्यान रखें, कि अगर आपके बच्चे को यह वेक्रिनेशन नहीं भी मिली है, तो आप उसकी डाइट का पूरा ध्यान रखें, उसको ऐसे फूट दें, ऐसी चीजें दें, जिसस एक्स वर वाची मिली हो जाने